आज हम लोग बात करेंगे ऐसे ठग के बारे में जिसके बारे में जानकर आप लोग हैरान हो जाएंगे और देश में ही नहीं दुनिया में जिसका नाम चर्चा में रहा है। जी हाँ, मैं natwarlal की बात कर रहा हूँ, mr. natwarlal की बात कर रहा हूँ। और आप देखिए कि जिन्होंने आपका ताजमहल तक बेच दिया था, आप देखिए जिन्होंने लाल किला भी बेच दिया था, और तो और संसद भवन को भी बेच दिया था। और तब जब इन्होंने संसद भवन की डील की उस समय सारे सांसद भी उसी संसद भवन में मौजूद थे। और छोड़िए, इन्होंने राष्ट्रपति भवन को भी बेच दिया था। और इसीलिए कहते हैं कि उसी क्षेत्र से एक ऐसा व्यक्ति निकल कर आता है जो देश का पहला राष्ट्रपति बनता है। राजेंद्र प्रसाद की बात कर रहे हैं। और राष्ट्रपति भवन और संसद जाते हैं और उसी क्षेत्र से एक ऐसा व्यक्ति निकल कर आता है बिहार में कि जिसने आप देखिए उसी संसद को और राष्ट्रपति भवन को बेच के रख दिया। और जब चोरों की बात होती है या इस तरह के डीलरों की बात होती है तो मुझे लगता है natwarlal की बात जरूर होती होगी। और आजकल के जो भी छोटे-मोटे इस तरह के लोग हैं उन्हें natwarlal से सीख लेनी चाहिए। और आप देखिए कि इतना एक तरह से मास्टरमाइंड कह सकते हैं आप लोग। आपकी स्क्रीन पर उनकी फोटो भी दिख रही होगी, दिख रही है, ये natwarlal की फोटो है। और कह जा कुछ उनके कथन भी फेमस रहे हैं। natwarlal का कहना था कि मुझे अपनी बुद्धि पर इतना भरोसा है कि मुझे कोई नहीं पकड़ सकता है, यह तो परम पिता परमेश्वर की मर्जी है, मैं नहीं जानता उसने मेरे भाग में क्या लिखा। natwarlal ने राष्ट्रपति से कहा था कि यदि आप एक बार कहें तो मैं भारत के ऊपर विदेशियों का पूरा कर चुका सकता हूं और वापस उन्हें भारत का कर्जदार भी बना सकता हूं। ये कहानी है natwarlal की, समझ रहे हैं? और एक कथन और आप देखिए, उन्होंने कहा था कि नहीं नहीं, किसने कहा कि मैंने ठगी की है, मैंने लोगों को कभी नहीं डराया, धमकाया नहीं कि मुझे पैसे दे दो, लोगों ने तो हाथ जोड़कर मुझे पैसे दिए, श्रीमान पैसे ले लीजिए, और मैंने ले लिए, इसमें अपराध क्या है। ये, ये शब्द थे किसके? natwarlal के। और आपको बता दूं कि बिहार के सीवान जिले में कि बगरा गांव में, बंगरा गांव में सन 1912 में एक लड़के का जन्म होता है और जिसका नाम था मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव उर्फ mr. natwarlal. अगर आपसे कोई पूछे कि देखिए mr. natwarlal का ओरिजिनल नाम क्या था, असली नाम क्या था, मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव। एक बार आप लोग बिहार को देख सकते हैं, देखिए ये बिहार है, इसकी राजधानी पटना है, ठीक है, यहीं से इनका संबंध था। natwarlal मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव का जन्म सीवान के बांगरा गांव में 1912 में एक रईस खानदान में रघुनाथ श्रीवास्तव के घर में होता है। और देखिए, मिथिलेश कुमार से natwarlal बनने की दो अलग-अलग कहानियां हैं। पहली कहानी में तो ये माना जाता है कि बिहार के सीवान जिले के बंगरा गांव का रहने वाला मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव धनी जमींदार रघुनाथ प्रसाद का बड़ा बेटा था। और मिथिलेश पढ़ने में एक औसत छात्र था, कोई अच्छी स्थिति नहीं थी। पढ़ाई के बजाय फुटबॉल और शतरंज में उसकी रुचि ज्यादा थी। और कहते हैं कि मैट्रिक की परीक्षा में फेल होने पर मिथिलेश को उसके पिता ने बहुत मारा और जिसके बाद वो कलकत्ता भाग गए। और उसी समय उसकी जेब में सिर्फ 5 रुपए थे natwarlal की। और कलकत्ता में मिथिलेश ने बिजली के खंभे के नीचे पढ़ाई की और बाद में सेठ के केशव राम नाम के एक बंदे ने मिथिलेश को अपने बेटे को पढ़ाने के लिए रख लिया। और मिथिलेश ने सेठ से अपनी स्नातक की पढ़ाई के लिए पैसे उधार मांगे और जिसे कहते हैं कि सेठ ने देने से इनकार कर दिए पैसे। और सेठ ने इनकार करने से मिथिलेश इतना चिढ़ गया कि उसने रू-, रुई की गांठ खरीदने के नाम पर सेठ के सेठ से 4.5 लाख ठग कर लिए। आप समझ रहे हैं, उस समय 4 लाख साढ़े चार लाख रुपए बहुत हुआ करते थे। और ये मिस्टर लाल से, natwarlal से दूसरी कहानी भी जुड़ी है। कहा जाता है कि एक बार मिथिलेश को उसके पड़ोसी सहायक ने सहाय ने बैंक ड्राफ्ट जमा करने के लिए भेजा। वहां जाकर मिथिलेश ने सहाय के हस्ताक्षर को हूबहू कॉपी किया और उस समय मिथिलेश को पहली बार लगा कि जा, वो जालसाजी का काम कर सकता है। और उस दिन के बाद मिथिलेश कुछ दिनों तक अपने पड़ोसी के खाते से पैसे निकालता रहा। जब मिथिलेश के पड़ोसी को इस बात की भनक लगी तब मिथिलेश अकाउंट से 1000 रुपये यानी कि natwarlal साहब 1000 रुपये निकाल चुके थे। पता चलने के बाद मिथिलेश कलकत्ता चले गए और वहां जाकर कॉमर्स से ग्रेजुएशन किया, साथ ही शेयर बाजार में दलाली का काम करने लगे। ये दूसरी कहानी इनसे जुड़ी हुई है। जालसाजी के किस्से आप लोग सुनेंगे तो आप लोग हैरान हो जाएंगे। उन्होंने सैकड़ों सैकड़ों लोगों को धोखा दिया और 50 से अधिक छद्म नामों का इस्तेमाल किया। वह हमेशा ठगी के लिए शहर बदलता रहते थे और लोगों को धोखा देने के लिए उपन्यासों से पढ़कर आइडिया इस्तेमाल किया करते थे। ठगी ने natwarlal इतने शातिर थे कि उसने 3 बार ताजमहल, 2 बार लाल किला, एक बार राष्ट्रपति भवन, एक बार सं-, बार संसद भवन तक बेच दिया था। क्या आप सोच सकते हो, राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के फर्जी साइन करके natwarlal ने संसद को ही बेच दिया था। और जिससे समय संसद को बेचा गया था उस समय सारे सांसद भी वहीं मौजूद थे। कहते हैं कि natwarlal के 52 नाम थे, उन्हीं में से एक नाम था natwarlal. और सरकारी कर्मचारी का भेष धरकर natwarlal ने विदेशियों को ये सारे स्मारक बेचे थे। और इनकी ठगी पर मिस्टर natwarlal फिल्म भी बनी चुकी है, जिसमें अमिताभ बच्चन ने इनका रोल निभाया हुआ है। वह प्रसिद्ध हस्तियों के हस्ताक्षर भी बनाने में माहिर थे, हूबहू, समझ रहे हैं आप लोग। और यह भी कहा जाता है कि उन्होंने कई बड़े उद्योगपतियों को भी धोखा दिया था। वह एक बड़ी रकम नकद नगद उनसे कहकर लेता था और वह एक सामाजिक कार्यकर्ता भी थे। और उसने कई दुकानदारों को लाखों रुपयों का रुपए का चूना लगाया। दुकानदारों से बड़ी संख्या में सामान लेकर उन्हें नकली चेक और डिमांड ड्राफ्ट द्वारा भुगतान करता था। दिल्ली का कनॉट पैलेस सुरे, सुरेंद्र शर्मा की घड़ी की दुकान थी। एक दिन सफेद सफेद कमीज और पैंट पहनकर एक बूढ़ा आदमी घड़ी की दुकान में जाता है और खुद को परिचय तत्कालीन वित्त मंत्री नारायण दत्त तिवारी का पर्सनल स्टाफ डी एन तिवारी के रूप में देता है और दुकानदार से कहता है कि प्रधानमंत्री राजीव गांधी के दिन अच्छे नहीं चल रहे, इसलिए उन्हें पार्टी के सभी वरिष्ठ लोगों को समर्थन के लिए दिल्ली बुलाया है और इस बैठक में शामिल होने वाले सभी लोगों को वो घड़ी भेंट करना चाहते हैं। मुझे आपकी दुकान से तिरानवे घड़ी चाहिए। और दुकानदार को पहले तो इस आदमी की बातों पर शक हुआ, लेकिन एक साथ इतनी घड़ियों को बेचने की लालच से खुद को रोक नहीं पाया और ये दुकानदार भी फंस जाता है। और आपको बता दूं, देखिए लालच आदमी के अगर मन में आ गया तो उसका लुटना तय होता है। अगले दिन वो बूढ़ा आदमी घड़ी लेकर लेने दुकान पर पहुंचा। दुकान को दुकानदार को घड़ी पैक करने की बात कहे, एक स्टाफ को अपने साथ नॉर्थ ब्लॉक नॉर्थ ब्लॉक वो जगह है जहां प्रधानमंत्री से लेकर बड़े बड़े अफसरों का ऑफिस होता है, ले गया। वहां उसने स्टाफ को भुगतान के तौर पर बत्तीस हजार आठ सौ उनतीस रुपए का बैंक ड्राफ्ट दे दिया। दो दिन बाद जब दुकानदार ने ड्राफ्ट जमा किया तो बैंक वालों ने बताया कि वो ड्राफ्ट फर्जी है। उस समय आप सोचिए कि बत्तीस तैंतीस हजार बहुत रुपए हुआ करते थे, ठीक है। फिर दुकानदार को समझ आया गया कि वो बूढ़ा आदमी natwarlal था। और इसके बाद वित्त मंत्री वीपी सिंह तो कभी वाराणसी के जिला जज का नाम तो कभी यूपी के सीएम के नाम का, पर natwarlal अलग-अलग शहरों में दुकानदारों को चूना लगाता रहा। और आप देखेंगे natwarlal ने नौ बार गिरफ्तार किया गया था natwarlal को, लेकिन हर बार वह जेल से भागने में सफल रहते थे। और उसे जालसाजी के चौदह मामलों के लिए दोषी ठहराया गया और एक सौ तेरह साल की सजा सुनाई गई थी, लेकिन उसमें से आप देखें मुश्किल से बीस साल जेल में बिताए उन्होंने। और आखिरी बार उसे उन्नीस सौ छियानवे में गिरफ्तार किया गया था, तो उसी समय उसकी उम्र चौरासी साल थी, लेकिन वह पुलिस को चकमा देने में फिर से कामयाब रहा। और उस समय वह व्हील चेयर का उपयोग करता था और उसे कानपुर जेल से दिल्ली इलाज के लिए अस्पताल ले जाया जा रहा था। आप समझ सकते हैं चौरासी साल की उम्र में भी वो अपना दिमाग उसका इतना शातिर था। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन मौका पाकर वह गायब हो गए और इसके बाद उसे 24 जून उन्नीस सौ छियासी को पुलिस द्वारा अंतिम बार देखा गया। उस तारीख के बाद उसे फिर कभी नहीं देखा गया। और natwarlal को को अपने किए पर कोई शर्म नहीं थी। वह अपने आप को रॉबिन हुड मानता था, कहता था कि मैं अमीरों से लूटकर गरीबों को देता हूं। और अभी भी इनके गांव अगर आप जाएं तो इनकी पूजा की जाती है वहां।
समझ रहे हैं? हकीकत में यह था कि वो गरीबों को लूटते थे और अमीर एक तरह से आप गरीबों में देते थे दान, अमीरों को लूटकर, इसलिए गरीबों में उन्हें एक तरह से भगवान की तरह माना जाता था। उनकी मूर्ति भी आपको देखने को मिलेगी वहां। उनका कहना था कि मैंने कभी हथियार का इस्तेमाल नहीं किया, लोगों से बहाने बनाकर पैसे मांगे और लोग पैसे दे दिए, इसमें मेरा क्या कसूर है। आखिरी बार natwarlal बिहार के दरभंगा रेलवे स्टेशन पर देखा गया था। पुलिस ने मैं पुराने थानेदार जो सिपाही के जमाने से natwarlal को जानता था उसे पहचान लिया था। natwarlal ने भी देख लिया, उसे पहचान लिया। सिपाही अपने साथियों को लेने थाने के भीतर गया और natwarlal उतने में गायब हो गए। यह बात अलग है कि पास खड़ी मालगाड़ी के डिब्बे से natwarlal के उतारे हुए कपड़े मिले और गाड़ी की यूनिफॉर्म गायब थी। और नट मरने का नाटक, natwarlal ने पुलिस से बचने के लिए उन्नीस सौ छियानवे में मरने का नाटक भी किया, जिसके बाद पुलिस ने natwarlal natwarlal के जुर्म की फाइल को बंद कर दिया था। लेकिन लोगों के अनुसार natwarlal की मौत दो हज़ार नौ में हुई है। अब आप सोचिए कि जो जिसकी मौत हो चुकी है उस पर क्या केस चलाया जाए, ठीक है। गरीबों के लिए भगवान आपको बता चुका हूं, करोड़ों अरबों की लूट करने वाला mr. natwarlal अपने गांव के गरीबों अन्य जरूरतमंदों के लिए मसीहे से कम नहीं था। और natwarlal जितनी भी हेराफेरी करता था वह सब गरीबों में बांट देता था। अभी कहते हैं कि इनके गांव में आप जाकर आप अगर natwarlal कहें तो लोग गुस्सा करने लगते हैं, mr. natwarlal कहा जाता है। गांव में इनकी इनकी एक मूर्ति भी देखने को मिलेगी। mr. natwarlal ने गलत काम करने के बाद भी लोगों के बीच अपने प्यार को बरकरार रखा। यही कारण है कि आज भी natwarlal के गांव के लोग इस ठग की मूर्ति बनाना चाहते हैं। और natwarlal के नाम से बॉलीवुड में दो बड़ी फिल्में भी बन चुकी हैं, जिसे काफी लोगों ने पसंद भी किया हुआ है। तो ये कहानी है natwarlal की। ऐसे शातिर दिमागी ठग की कि आप सोच सकते हैं कि क्या रहा होगा। आप सोचिए कि आप समझ सकते हैं कि मतलब ताजमहल बेच दिया, लाल किले को भी बेच दिया, और तो और राष्ट्रपति भवन भी सेल कर दिया, संसद भवन बेच दिया। और उस संसद भवन बेचते समय आप इतना भी सोचिए कि उस संसद भवन में सांसद भी सभी उपस्थित थे। कुछ तो दिमाग रहा होगा किसी तरह का, तो आप समझ रहे हैं। चलिए खैर, आप लोग एंजॉय करिए, ऐसे ही व्यक्तियों के नाम आप लोग बताते रहिए, हम लोग बात करते रहेंगे, उन पर चर्चाएं करते रहेंगे, ठीक है।